जैसे अपने परिवार के सदस्र की चिंता करें वैसी चिंता सिमान गुलाम नभी जी मुझे चिंता इस बात की है कि गुलाम नभी जी के बाद इस पद को जो समालेंगे उनको गुलाम नभी जी से मैच करने में बहुत दिकत पड़ेगी क्योंकि गुलाम नभी जी अपने दल की चिंता करते थे लेकिन देश की और सदन की भी उतनी ही चिंता करते थे यह चोटी बात नहीं है जी बहुत बड़ी बात है वरना अपोजिशन के लीडर के रूप में अपना दबदबा प्यादा करना यह सब मोह किसी को भी हो सकता है लेकिन उन्होंने सदन से मैं शरत्पवार जी को भी इसी केटेगरी में रखता है वे सदन की और देश की चिंता को प्रायोरिटी देने वाले नेताओं में से रहे हैं गुलाम नभी जी ने बख्खुबी इस काम को निभाया है मुझे आद है इस कोरोना काल में मैं एक फ्लोर लीडर्स की मिटिंग कर रहा था तो उसी दिन गुलाम नभी जी का फोन आया तो बोदी जी यह तो ठीक है आप करते हैं लेकिन आप एक काम कीजिए सभी पार्टी लीडर्स की मिटिंग जरूइर बुलाई है मुझे अच्छा लगा कि उन्होंने पार्टी लीडर्स के साथ सभी पार्टी अध्यक्षकों के साथ बैठने का मुझे सुझाव दिया और मैंने उस मिटिंग को किया भी गुलाम नभी जी के सुजावपर किया था और मुझे कहने में यानि इस प्रकार का संपर्ख और उसका मूल कारण है कि उनको दोनों तरप का अनुभोग रहा है सत्ता दल का भी और विपक्ष का 28 साल करकाल है यह अपने आप में बहुत बड़ी बात होती है जहीं है कि बहुत साल पहले की बात है साइद अटल जी के सरकार होकी में ज्याद ने रहा है मैं यहां सदन में किसी काम है था मैं तो तब राज नितिमें नहीं था यह इनक्रान प् Gilbert 7 में नहीं था मैं संगर्षन का काम करता था तो मैं और गुलाब नभी जी ऐसे ही लॉबी में गपे मार रहे थे अब जैसा पत्रकारों का स्वफाव रहता हैं वराब नजन लगाएं बैठे थे कि ये दोनों का बेल कैसे हो सकता है हम हसी कुछ इसे बाते कर रहे थे तो हम जैसे ही निकले तो पत्रकारों नगहेल दिया गुलाब नभी जी ने बहुत बढ़िया जवाब दिया था वो जवाब हम लोगों के लिए बहुत काम आने वाला है उन्हों का भाई देखिए आप लोग हमको अख़वारों में या टीवी माध्यमों में या पब्लिक मिटिंग में लड़ते जगड के देखते हो लेकिन सच मुझ में इस चत के नीचे हम जैसे एक परिवार का बाताउन कहीं नहीं होता है इतनी हमारी आत्मतिया होती है इतने सुख दूख होते हैं यह जो स्पिरिट है वो स्पिरिट अपने आप में है बहुत बड़ी बात होती है गुलाब नभी जी का एक शौक शाइद बहुत कम लोगों को पता होगा और कभी उनके साथ बैठो गे तो बताएंगे हम सरकारी बंगलों में रहते हैं तो बंगले की दिवारे अपना सोफा सेट उसी के आसपास हमारा दिमाग रहता है लेकिन गुलाब नभी जी ने उस बंगले में जो बगीचा बनाया है यह एक प्रकार से कश्मीर की घाटी की याद दिला दे है आईसा बगीचा बढाया है और इसका उनको गर्व भी है वो समय देते हैं नहीं नहीं चीज़े जोडते हैं और हर बार जब कॉंपटिशन होती है तो उनका बगलों रवर्वल ने आता है कि अरे अपने सरकारी जगा को भी कितने प्यार से समालना है यह बिलकुल मन से उन्होंने इसको समाला है जब आप मुख्यमंत्री थे मैं भी एक राज्य का मुख्यमंत्री के नाते काम करता था हमारी बहुत गहरी निकरता रही है शायद ही कोई ऐसी घटना निमिल सकती है कि जबकि हम दोनों के बीच में कोई संपर्ख से तुना रहा है एक बार गुजरात के यात्री क्योंकि जमुकेश्मिर में जाने वाले टूरिस्ट में गुजरात बहुत बड़ा नंबर रहता है और टूरिस्टों ने पर हमला कर दिया तरिवांट लोग साइद मारे गए सबसे पहले गुलाम नभी जे का मुझे फोन आया और वो फोन सिर्फ सुचना देने का नहीं था उनके आशू रूक नहीं रहे थे फोन पे उस समय प्रणव मुखर जी साब डिफेंस मिनिस्टर के नहीं को फोन किया बरका साब अगर अगर फोर्स का हवाई जहाज मिल जाए इंडेड़ बोड़ी को लाने के लिए रात देर हो गई थी अगर मुखर जी साब ने कहा अप चिंता मत कीजिए मैं करता हूं भी होसता लेकिन रात में फिर गुलाम नभी जी का फोन आया वेर पुट थे उन्हें मुझे फोन किया और जैसे अपने परिवार के सदस्रक की चिंता करें बैसी चिंता अपने बाइब सक्टा जीवन में आते रहती है लेकिन उसे कैसे पचाना मेरे लिए बड़ा बाहुपल था हूँ दूसरे दिन सुबह फोन आया तो मोडीजे सब लोग पहुंच गई इसलिए एक मित्र के रूप में गुलाम नभी जी को गटना और अनुभव के आधार पर मैं आधर करता हूँ और मुझे पुरा विश्वास है कि उनकी संव्यता नम्रता इस देश के लिए कुछ कर गुजरने की उनकी कामना वो कभी उनको चेंज से बैठने नहीं देगी और मुझे विश्वास है कि जो भी दाईत पर जहां भी वो समानेंगे कि जुरूर वैल्यू एडिशन करेंगे कॉंट्रिबिशन करेंगे और देश उनसे लभाविन प्रित होगा एस अवरा पॉक्ता विश्वास है मैं फिर एक बाद उनके सेवाओं के लिए आधर पुर्वक धन्यवात करता हूं और व्यक्तिक अद्रूप से भी मेरा उनसे आग्रह रहेगा कि मन से मत मानो कि अब आप इस सदन में नहीं हो आप के लिए मेरे द्वार हमेशा खुले इन चार मानिय सदसों के लिए खुले हैं आपके विचार आपके सुझाव क्योंकि देश में सब बहुत जरूरी होता है यह अनुभव बहुत काम आता है मुझे मिलता रहेगा यह पेक्षा मैं रखता ही रहूंगा आपको मैं काम ने देने वाप